किसी नोट्स Agriculture यूट्यूब चैनल में साथियों। आज की इस वीडियो में दोस्तों कुछ कृषि विज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो कि UPCATET 2023 ENTRANCE EXAM के लिए साथियों महत्वपूर्ण हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। चलिए दोस्तों, इम्पॉर्टेंट Agriculture के क्वेश्चन हैं जो कि UPCATET में के लिए महत्वपूर्ण है। चलिए बढ़ते हैं आगे। महत्वपूर्ण कृषि विज्ञान के प्रश्न, ठीक है साथियों, जैसे कि पहला क्वेश्चन हमें देखते हैं, वपनीयन, जिसको दोस्तों कैनिंग कहते हैं, तो कैनिंग क्या है? तो कैनिंग में ऑप्शन दिया है पहला, बंद डिब्बों में फल संरक्षण का तरीका। ऑप्शन नंबर दूसरा दिया है फलों की एक बीमारी। ऑप्शन नंबर तीसरा है वातानुकूलित कमरों में फल। एंड चौथा ऑप्शन दिया है कोई नहीं। तो साथियों इसका राइट आंसर चला जाएगा बंद डिब्बों में फल संरक्षण, बंद डिब्बों में फल संरक्षण, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कौन परि संरक्षण या प्रिजर्वेशन के काम नहीं आता है? तो पहला ऑप्शन दिया है इसमें एसिटिक अम्ल, दूसरा है सोडियम बेंजोएट, सी ऑप्शन है मेटा सॉरी पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट एंड चौथा ऑप्शन दिया है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। दोस्तों इसका राइट आंसर चला जाएगा हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ऑप्शन नंबर चौथा, ऑप्शन नंबर चला जाएगा चौथा, ठीक है, चौथा ऑप्शन चला जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों।
पत्ता गोभी कैबेज पार्ट का कौन सा भाग खाया जाता है? तो जो पत्ता गोभी होता है दोस्तों, कैबेज, ऑप्शन नंबर ए दिया है इसमें पुष्करम या इनफ्लोरिसेंस, सेकंड दिया ऑप्शन वानस्पतिक कलिका, तीसरा है पत्तियाँ, चौथा है फ्लावर। साथियों जो पत्ता गोभी खाया जाता है कौन सा भाग खाया जाता है? तो वानस्पतिक कलिका, ठीक है, ऑप्शन नंबर दूसरा बी, बी ऑप्शन जो है सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न बढ़ते हैं। भारत में भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई? तो भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ। ऑप्शन नंबर सी सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है। चलिए देखते हैं देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, क्षारीय मृदाओं में सुधार लाने के लिए उपयुक्त रसायन कौन सा है? क्षारीय मृदाओं में सुधार लाने के लिए उपयुक्त रसायन कौन सा है? जिप्सम है। क्या है दोस्तों? Gypsum, option number A gypsum. चलिए अगला तरफ बढ़ते हैं। कौन मृदा सुधारक होता है? कौन मृदा सुधारक होता है? साथियों जो मृदा सुधारक होता है वो जिप्सम होता है। सॉइल में जो सुधार होता है वो जिप्सम के द्वारा होता है। आप जिप्सम डालेंगे तो सुधार हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सेंट्रल टोबैको रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर चला जाएगा राजामुंदरी में। हाँ, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं। काली मिट्टी का काला रंग, काली मिट्टी का काला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो टिटेनी फेरस मैग्नेटाइट एवं ह्यूमस के द्वारा। टिटेनी फेरस एवं मैग्नेटाइट एवं ह्यूमस की उपस्थिति के कारण काली मिट्टी का काला रंग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं।
जलोढ़ सॉरी पुरानी जलोढ़ मिट्टी या ओल्ड एलुवियल सॉइल किस नाम से जानी जाती है? तो साथियों, जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है उसको बांगर कहते हैं। क्या कहते हैं? बांगर। ऑप्शन नंबर बी सही है। ठीक है, तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं और नई जो होती है दोस्तों उसको खादर कहते हैं। ठीक है, चलिए नोट कर लेना। आगे बढ़ते हैं। गेहूं का काला टिक रोग किसके कारण होता है? काला टिक रोग किसके कारण होता है? तो ये फफूंद के कारण होता है। किसके कारण? ऑप्शन नंबर ए सही है, फफूंद के कारण। अगला प्रश्न बढ़ते हैं, महत्वपूर्ण है। मिर्च में चरपराहट, मिर्च में चरचराहट या किसके कारण होती है? तो जो मिर्च में चरपराहट होती है साथियों वो कैप्सेसिन। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही है, कैप्सेसिन। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण है साथियों, नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष हुई? तो दोस्तों आप ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये सभी जानते होंगे, फेमस क्वेश्चन है। उन्नीस सौ बयासी में, बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी, नोट कर लेना। ठीक है, नाबार्ड। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत ने किसके उत्पादन में सर्वाधिक प्रगति की है? तो इसका राइट आंसर होगा साथियों गेहूं में। इसमें गेहूं में। चलिए अगला प्रश्न साथियों देखते हैं, भारत में हरित भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कौन है? तो भारत की बात है तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन होंगे। ऑप्शन नंबर बी सही है, ऑप्शन नंबर बी सही है। चलिए लॉक करते हैं option number B M S Swaminathan. अगला प्रश्न देख लेते हैं, केसर का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो केसर जहाँ कहाँ उत्पादन होता है सबसे अधिक? जम्मू कश्मीर में। कहाँ? जम्मू कश्मीर में। लॉक करते हैं ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, दलहनी महत्वपूर्ण है UPCATET की दृष्टि के लिए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दलहनी पौधों की जड़ों में कौन सा जीवाणु निवास करता है?
राइजोबियम राइजोबियम है जो वो दलहनी फ़सलों के जड़ों में निवास करता है। ऑप्शन नंबर सी सही है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर किस फ़सल से संबंधित है, किसका अध्ययन किया जाता है सिल्वीकल्चर में? वनों का। ऑप्शन नंबर डी सही है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी। चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? मुंबई में। कहाँ? ऑप्शन नंबर सी सही है, मुंबई में। बहुत ही फेमस क्वेश्चन आ गया दोस्तों। धान का प्रसिद्ध खैरा रोग का का कारण है? धान का प्रसिद्ध खैरा रोग का, का क्या कारण है? जस्ता की कमी। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगले प्रश्न तक बढ़ते हैं। Central sugar cane breeding institute कहाँ पर स्थित है? Central sugar cane breeding institute कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर सी सही है, कोयम्बटूर। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। किसे मानव उत्पादक धान्य अन्न कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी सही है, ट्रिटिकेल्स को। गेहूँ एवं राई का क्रॉस है ट्रिटिकेल, नोट कर लेना, यूपी के कैटेगरी की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। गेहूँ एवं राई की क्रॉस है ट्रिटिकेल्स। ट्रिटिकेल के पिता कौन है? रिम्पू। नोट करते जाना साथियों। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कौन खरीफ की फसल है? कौन खरीफ की फसल है? बाजरा। ऑप्शन नंबर डी लॉक किया जाए। खरीफ की फसल बाजरा है। अगला प्रश्न है, हरित क्रांति या ग्रीन रेवोल्यूशन इन इंडिया के दौरान किस खाद्यान्न के उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि हुई? तो इसका राइट आंसर होगा गेहूँ, वीट में सबसे ज़्यादा खाद्यान्न के उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि गेहूँ में हुई है। अगला प्रश्न देखते हैं, नूतन जलोढ़ मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? नूतन, नया वर्ड आ गया साथियों, नूतन। तो इसी तरीके से UPCATET में नूतन के नाम से भी पूछा जा सकता है। तो नूतन जो होता है उसको फादर कहते हैं, नूतन।
ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। किस मिट्टी का स्थानीय नाम रेगुड़ है? किस मिट्टी का नाम स्थानीय नाम रेगुड़ है? तो ये ऑप्शन नंबर बी सही है, काली मिट्टी को रेगुड़ मिट्टी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न, कृषि उपज के समर्थन मूल्य का निर्धारण कौन करता है? Agriculture production commission. कृषि उपज के समर्थन मूल्य का निर्धारण Agriculture प्रोडक्शन कमीशन करती है। ऑप्शन नंबर सी सही है। चलिए अगला प्रश्न, सबसे ज़्यादा प्रोटीन किसमें पाई जाती है? सबसे ज़्यादा प्रोटीन सोयाबीन में पाई जाती है। इसमें सोयाबीन में, सोयाबीन। दलहनी फसलों में कौन सा रंग द्रव्य या पिगमेंट नाइट्रोजन स्थिरीकरण नाइट्रोजन फिक्सेशन में सहायक होता है? तो इसका राइट आंसर है leg haemoglobin. Leg haemoglobin, leg haemoglobin. दलहनी फसलों में कौन सा रंग द्रव्य नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायक होता है? ऑप्शन नंबर डी सही है, लेग हीमोग्लोबिन। अगला प्रश्न है, बोरलॉग पुरस्कार, बोरलॉग पुरस्कार किसमें महत्वपूर्ण योगदान के लिए वैज्ञानिकों को प्राप्त किए जाते हैं? Option number C, option number D सही है, कृषि। नोबेल बोरलॉग पुरस्कार जो दिया जाता है वो कृषि के क्षेत्र में वैज्ञानिकों के लिए को प्रदान किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही है, कृषि। कौन सा रोग गेहूँ की फसल से संबंधित है? कौन सा रोग गेहूँ की फसल से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर ये सही है, रस्ट। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया है, मटर में मार्स रोग का क्या कारण है? तो मटर में जो मार्स रोग होता है, लगता है, मैग्नीज की कमी के कारण होता है। किसकी? मैग्नीज की कमी के कारण होता है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, कौन रबी क्रॉप की फसल है? कौन सी रबी क्रॉप की फसल है? गेहूं। ऑप्शन नंबर बी सही है।
अगला प्रश्न देखते हैं, चाय में कौन सा एल्कलॉइड पाया जाता है? चाय में कौन सा एल्कलॉइड पाया जाता है? कैफीन। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न साथियों देखते हैं, केंद्रीय आलू शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय आलू शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर सी सही है, शिमला में। कहाँ? शिमला। चलिए अगला प्रश्न साथियों देखते हैं, कॉफ़ी में कौन सा एल्कलॉइड पाया जाता है? कॉफ़ी में कौन सा एल्कलॉइड पाया जाता है? कैफीन। क्या पाया जाता है? कैफीन। ऑप्शन नंबर सी सही है। चलिए अगला प्रश्न साथियों देखते हैं, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है? किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है? काली मिट्टी में। किसमें? काली मिट्टी में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी सही है। कौन सा? ऑप्शन नंबर सी सही है, टार्टेरिक अम्ल। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बोनी किस फसल की प्रजाति है? बोनी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है साथियों। बोनी जो है वो टमाटर की है। ऑप्शन नंबर बी सही है, लॉक किया जाए। अगला प्रश्न देखते हैं, बीजों के अंकुरण में कौन सा कारक महत्वपूर्ण नहीं है? बीजों के अंकुरण के लिए में कौन सा कारक महत्वपूर्ण नहीं है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर जो आपका होगा राइट आंसर, सूर्य की रोशनी। सूर्य की रोशनी, ऑप्शन नंबर डी सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, फसलों में कौन सी फसल नकदी फसल के रूप में पाई जाती है या रूप में जानी जाती है? नकदी फसल के रूप में कपास है। ऑप्शन नंबर डी सही है। ऑप्शन नंबर डी सही है, कपास। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किस विटामिन, किसमें विटामिन सी सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? सबसे ज़्यादा विटामिन आंवला में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ये सही है। ऑप्शन नंबर ये सही है, आंवला में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं, ओलरीकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? ओलरीकल्चर के अंदर अंतर्गत सब्जियों का अध्ययन किया जाता है। किसका? साग सब्जियों का। ऑप्शन नंबर सी सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है, ओलरीकल्चर। अगला प्रश्न, कपास की खेती, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? तो जो कपास के लिए होती है दोस्तों वो काली मिट्टी में ही उपयुक्त होती है। ऑप्शन नंबर ये सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र, राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र ICAR Indian Institute of Soybean Research कहाँ स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इंदौर में। कहाँ? इंदौर। अगला प्रश्न, निम्न में औषधि पौधा या मेडिसिनल प्लांट कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी नीम। औषधि पौधा जो होता है वो नीम है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, फसलों पर आक्रमण, फसलों पर आक्रमण करने की कीट की प्रायः कौन सी अवस्था अधिक हानि पहुंचाती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों, इसको नोट कर लेना। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कैटरपिलर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो कटक उड़ीसा में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में धान की सबसे भारत में धान की सबसे अधिक खेती किस राज्य में होती है? दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सही है, वेस्ट बंगाल में, जिसको पश्चिम बंगाल कहते हैं। ठीक है, तो आज का लास्ट क्वेश्चन साथियों, तंबाकू में कौन सा रसायन पाया जाता है? तंबाकू में कौन सा रसायन पाया जाता है? तंबाकू में दोस्तों निकोटीन पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like, share and subscribe, share and subscribe my channel. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। UPCATET से रिलेटेड कोई भी Agriculture के क्वेश्चन हैं आप हम कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं साथियों। 2023 से तैयारी करने वाले छात्रों के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना।
वीडियो आपको पसंद लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद।